एक बहुत ही महत्वपूर्ण मुद्दे को लेकर आपके सामने आए हैं और वो मुद्दा आपको भी उतना ही प्रभावित करता है शायद जितना इस देश के विपक्ष को करता है लेकिन बहुत कुछ बोलने से पहले कुछ तथ हैं यहाँ पर बोल देने जरूरी हैं अभी अ सेशन की समापती हुई है और हिंदुस्तान की राजनीती में पहली बार आजाद हिंदुस्तान के 75 साल की राजनीती में पहली बार सत्ता पक्ष ने सदन का अवरोध किया और सत्ता पक्ष ने सदन नहीं चलने दिया और एक संयुक्त विपक्ष ने एक स्वर में इस सरकार क गेरा और एक संयुक्त विपक्ष ने JPC की अडानी महा घोटाले पर बात की हम ED जा रहे थे हमारे सांसद 200 सांसदों को 2000 पुलीस पोर्स रोकता है हम संसद में जहां धरना करते हैं वहां पर मार्शल्स आते हैं हमारे माइक बंद कर दिये जाते हैं और विपक्ष की सबसे और प्रखर आवाज को विपक्ष के ही नहीं सदन से ही निश्कासित कर दिया जाता है एक मैच फिक्स करके एक रिवर्स एंजिनियरिंग करकर राहुल गांदी जी ने साथ फरवरी को सवाल पुछया डानी पर और उनकी आवाज को बंद करने का काम लगा मोधी सरकार को कि वो कर देगी लेकिन असलियत ये है कि जब समूचा विपक्ष एक साथ खड़ा होता है तो सरकार बुखला जाती है राहुल जी के सवालों से ये सरकार बैक फुट पर है और इसलिए अब हर उस आवाज का दमन करना चाहती है जो खड़े होकर इनसे सवाल पूछेगा एक भी सवाल इनसे अनकंफरटबल पूछ लीजे बेरोजगारी, महंगाई, आर्थि कासामानता, किसानों की दूरदर्शा, चीन का अतिक्रमण और सबसे बड़ा मुद्दा अडानी महा घोटाला ये सरकार अब हर उस आवाज का दमन करने को तैयार है, जो इस तरह के सवाल पूछेगा या तत्थियों को सामने लाएगा बड़े-बड़े खुलासे हुए हैं, चाहिए वो अडानी महा घोटाला हो, चाहिए वो चीन का अतिक्रमण हो, मुझे खेद के साथ कहना पड़ता है जब अधिकांश मीडिया को पी-एमो का एक चपरासी वाटसाप के माध्यम से चलाने की जरुरत करता है तो अल्टरनेट मीडिया, डिजिटल मीडिया, सोशल मीडिया पर खबरे आती हैं आज इस सरकार ने उन आवाजों के भी दमन की बात करी और उसमें आपके जैसे डिजिटल प्लाटफॉर्म्स, आपके चैनल्स के डिजिटल प्लाटफॉर्म्स, आपके अखबारों के डिजिटल प्लाटफॉर्म्स भी शामिल है IT Amendment Rule इस सरकार ने notify कर दिया है ये जनवरी में draft निकाला गया था और consultation की बात करी गई थी कोई व्यापक चर्चा इस पर नहीं हुई जो stakeholders है वो संतुष्ट नहीं उस चर्चा से और उसके बाद भी रातो रात इसको notify कर दिया जाता है ये IT Amendment Rule तब notify किया जा रहे है जब IT Act 2021 की already courts में है Supreme Court के सामने है Supreme Court को अभी उस पर चर्चा करनी है और उसका संग्यान लेना है तो ऐसी क्या जल्दी है और अब जो जनवरी में आया था उसमें fake news के खिलाफ P.I.B. fact check करेगा अब और भी बड़ी बात कह दी गई है उस पर एक independent unit जो सरकार के अंतरगत रहेगी बड़ी वो fact check करेगी सरकार ही कोतवाल है, सरकार ही मुझरिम है, सरकार ही जज है, सरकार ही सब कुछ अपने बारे में करेगी तो अगर आप कोई सवाल सरकार से उठाते हैं जो कि असहज है तो अब twitter, facebook, youtube, whatsapp, तमाम ऐसे platforms को सरकार ने अपने आपको एक एक अधिकार दे दिया, एक छतर राज दे दिया है कि वो उनसे कहकर उस news को हटा सकते हैं, लेकिन जादा कुछ कहने से पहले सरकार के track record की बात कर लेते हैं आपको याद होगा, 2019 में चुनाओ के जस्ट पहले, आप ही के एक साथी ने बहुत बड़ी एक स्टोरी लगाई थी कि हिंदुस्तान में बेरोजगारी 35 साल में सबसे उपर है सरकार की fact check unit ने उसको fake news बताया था और 31 मई को जब मोदी जी शपत ले रहे थे तो NSSO ने वो डेटा जारी किया और 45 साल में सबसे उपर बेरोजगारी थी तो जिसको आप चुनाओ के पहले fake news बता रहे थे और उस डेटा को अपने NSSO को निकालने नहीं दिया वो तीन महीने बाद डेटा भी सही था ख़बर भी सही थी सरकार को बचाने का काम खुद सरकार ने किया था fake news कहकर reporters collective ने एक स्टोरी करी मार्च में 2022 में और उन्होंने कहा कि आधार जो है वो midday meal schemes के लिए जो portion की schemes होती है बच्चों के लिए वो mandatory कर दिया जाएगा सरकार ने सरकार की unit ने उसको जून में fake news बताया कि ये fake news है और अगस्त में women and child development ने एक notice जारी किया और कहा कि आधार mandatory नहीं होगा अगर वो fake news थी तो आपको ऐसा क्यों करना पड़ा सवाल सिर्फ इस बात का है अगर वो fake news थी तो आपको notification क्यों जारी करना पड़ा तीसरी स्टोरी में बताती हूँ गलवान में हमारे 20 जाबाजों की शहादत होती है आप में से बहुत लोगों ने sources के माद्यम से पुष्टी कराई आप ने स्टोरी चलाई कि 20 जाबाजों की शहादत हुई है जड़प हुई है गलवान वैली में और उस खबर को आप इस देश के सामने लाएं इस सरकार ने उसको डिनाई किया इसको फेक न्यूस कहा गया तब तक जब तक बोडी वापस घर नहीं आने लगी और फिर डिफेंस मिनिस्ट्री को अपनी वेबसाइट पर इसकी पुष्टी करनी पड़ी तो हर जो चीज असहज रहेगी उसको आप पहले डिनाई करके फेक न्यूस कर दीजेगा और उसके बाद उसी पर आक्शन लिया जाएगा मुझे अभी भी याद है यूपी में चीनी आप अपने फोन से हटाया जाए ये खबर चली थी उसको भी बोला गया था फेक न्यूस है तो मेरा कहना ये है कि जो भी असहज है अगर अब अडानी पर खुलासे होंगे जो की लगातार हो रहे है और मैं दुख के साथ भी कहती हूँ और थोड़ा सा अक्षोब के साथ भी कहती हूँ अडानी के खिलाफ जो खुलासे हो रहे हैं वो मेंस्ट्रीम मीडिया में नहीं हो रहे हैं अगर डिजिटल प्लाटफॉर्म्स इसको कर रहे हैं अगर सोशल मीडिया की फैक्ट फाइंडिंग एजन्सी इस पर कर रही है काम उसको भी फेक न्यूस कहा जाएगा अब हम देश को पूरी तरह से सेंसर्शिप पर ले जा रह है एक चीनी कंपनी अडानी के हर कॉंट्रैक्ट में सब कॉंट्रैक्टर है वो दहेज से लेके कांडला हजीरा मुंद्रा हर पर्ट में गुसा हुआ है उसको भी फेक न्यूस बता देंगे उसके भी डिफेंस में आ जाएंगे तो सवाल आज ये है कि क्या विपक्ष की और ये सरूरी है कहना और अब ये जो एक बेतुकी बात कही गई ये फेक न्यूस अगेंस सेंट्रल गव्मेंट अगर ऐसा ही है तो सरकार को आईना भी दिखाना चाहिए भारतिये जनता पार्टी से जादा बड़ी फेक न्यूस फैक्टरी दुनिया में कोई नहीं है और न्यूस के सरगना जितनी भारतिये जनता पार्टी की आईटी सेल के हेड और आईटी सेल के लोग है उनसे बड़े कोई नहीं है लगातार उनका जूट पकड़ा जाता है और हमी नहीं सोशल मीडिया प्लाटफॉर्म भी उसको वेरिफाई करते कि यह मैनूपलेटेड मीड यह आउट ओफ कॉंटेक्स मीडिया है यह फेक निउस है जूट फैलाने का काम इस सरकार के मंतरी करते हैं खुद प्रधान मंतरी जूट बोलते हैं मैं नहीं पढ़ना चाहती किसी और विवाद में लेकिन यह सच है कि जो विवाद इस समय प्रधान मंतरी की एजुकेशन किसी चीज को लेकर चल रहा है उसका जो बेडरोक है तो किसकी फेक निउस की बात करेंगे आप एक व्यक्ति प्रशान पटेल है स्टैंडिंग काउंसल है गोवा का भाजपा का सदस है कर सुप्रीम कोट ने उसको बोला कि आप लगातार फेक निउस पहलाते हैं आप माफी इसके खिलाब सरकार अक्ट करेगी और यह जो रूल्स है इनकी सबसे बड़ी खराबी यह है कि इसमें कोई भी जुडिशनल ओवरसाइट नहीं है आपने प्लाटफॉर्म को बोल दिया प्लाटफॉर्म को हटाना ही पड़ेगा इसमें रेगुलेटरी मेकानिजम कोई नही एसजवर्गुलेटरी बोडी सेफ रेगुलेटरी बड़ी बनाने की बात फैक्ट चेकर इसके लिए चल रही है फैक्ट की आपको बड़ी चिंता है लेकिन फैकाट सेक्र को जेल में डालना है तो दिक् junto की बात यह है कि जब सर्कार एक हमारे सास्त्रों में कहा गया है ऽि विपक्ष को या इंडिपेंडेंडेंट मीडिया को या असहज सवालों को दबा दीजेगा तो सच छुपाय नहीं छुपता है यह अपने आप में एक बात है मुझे ऐसा लगता है कि सरकार की समस्या ही यह है कि कोई सवाल ना पूछे क्या सरकार यह जवाब दे सकती है कि भा लेकिन प्रचार प्रसार प्रपगेंडा भाजपा का फेलाते हैं अगर आप फेक न्यूस पर क्राकडाउन कर रहे हैं तो सबसे पहले तो भारतिये जंता पाटी के फेक न्यूस तंत्र पर क्राकडाउन करिये क्योंकि जो क्राकडाउन करने का काम Ministry of Electronics and Information Technology ने IT Amendment Rule नोटिफ आप एक व्यक्ति को चुपकरा दीजेगा आप दो व्यक्ति को चुपकरा दीजेगा लेकिन आज तो जन्ता खड़े होकर पूच रही है कि ये सरकार, Modiji जी और उनके सारा तंत्र आज अडानी को बचाने पर क्यों तुला हुआ है आपके स्वालों का स्वागत है, if I may just make a quick statement in English on this, the IT amendment rules have been notified by the ministry of electronics and information technology as of two days back, it's bizarre because these rules were put up for consultation in January, it now says that fake news against the central government will be checked by a unit of the government itself, so the government is the propagator, the author, the originator and the factory of fake news operators and which is why the question is, is the government willing to discuss issues that really matter, our budget session has just gotten over, the Adani scam, the Chinese occupation, unemployment, high prices, income inequality continue to be the raging issues of our times, what you did, you first sent police and marshals to silence the MPs, you cancelled Rahul Gandhi's membership and you believe that he is not going to talk after that, you believe that because you will suppress large sections of media, you can do that to independent digital platforms as well, you are trying to control, this is nothing but censorship and control of the world wide web and every stakeholder is up against it, the social media platforms are against it, the users are against it, the media houses are against it, you read the statement of your own body, the press council of India and you will figure out how draconian these rules are and how everything is being done is done to suppress the truth, this violates India's constitution, this violates freedom of speech and expression and more than anything else, it violates the IT act of 2000 which is the mother law under which these amendments are being made, the uncomfortable questions, the uncomfortable truth baffles this government, they are on the back foot and which is why they are now trying to control the world wide web, there have been numerous instances of a news coming, being called out as fake news by the government and then turning out to be true, whether it was unemployment at a 45 year high, whether it was Aadhaar being made mandatory for children, whether it was the galwan clashes and then of course the supreme sacrifice of our soldiers, any issue, whether it was railway privatization, whether it was China, any zap being banned, everything so far has had a pattern, everything which is uncomfortable to the government will be called out as fake news and then the same government will go and act in accordance with the news item, so this is a very baffling pattern, this should worry every Indian because this is nothing but seizure, control and censorship of the world wide web and I will only end by saying that if you are really serious about will you act against your fake news, will you act against your own because the biggest fake news factory in the world is the BJP IT cell, the half truth, the complete lies, the slander, the reputation assassination that happens from that fake news factory, statements made by the prime minister attributed to somebody else, statements not made by anybody attributed to people, are you willing to act against your own, is the prime minister going to be called out for the lies that he peddles, is the BJP IT cell going to be banned, is the BJP IT cell going to be banned, that's the question today.